दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे चैनल Filmi Gaddi में। आप लोगों को वो दौर तो याद ही होगा जब हम अपनी मनपसंद फिल्में देखने के लिए 60-70 मीटर लाइन में लग के 60-70 रुपए के टिकट ले लेते थे। तब फिल्मों का दौर कुछ और ही होता था। 200 करोड़ या 100 करोड़ कमाने वाली फिल्में भी ब्लॉकबस्टर की कैटेगरी में आ जाती थी और एक्टर सीधे स्टार से सुपरस्टार का खिताब अपने नाम करा लेते थे। लेकिन आज काफी चीजें बदल चुकी है। 100-200 करोड़ तो कुछ फिल्में एक आध दिन में ही कमा के फेंक देती है। बाहुबली, केजीएफ, आरआरआर या pathan, ये वो फिल्में हैं जिन्होंने ना सिर्फ रिकॉर्ड्स बनाए बल्कि आगे आने वाली फिल्मों के लिए एक नया मार्क भी सेट कर दिया। आज के दिन 100-200 करोड़ तो फिल्में हंसते खेलते कमा लेती है। और जब बात हो रही हो बॉलीवुड के बादशाह कहे जाने वाले sharukh khan की, तो ये आंकड़ा उनके लिए बस एक दिन का खेल बन जाता है। आज के दिन अगर किसी भी इंडियन फिल्म को अपना नाम ब्लॉकबस्टर फिल्मों की लिस्ट में रखना है तो कम से कम 1000 करोड़ तो कमाने ही होंगे। बात करें अगर बॉलीवुड की तो भले ही कोई कितना भी बड़ा सुपरस्टार हो, डाउनफॉल लगभग सभी को ही देखना पड़ा है, भले वो srk हो, सलमान हो या फिर अक्षय। बात अगर srk की करें तो pathan से पहले srk की काफी फिल्में फ्लॉप गई, पर बादशाह ने कभी हार नहीं मानी। शायद यही वजह है कि आज बादशाह की बादशाहत सारी दुनिया देख रही है। pathan जैसी ताबड़तोड़ कमाई करने वाली फिल्म देने के बाद srk फिर से आ गए हैं अपना रिकॉर्ड अपने ही हाथों तबाह करने। जी हाँ, मैं बात कर रहा हूं jawan की। सुपरस्टार srk के साथ डायरेक्टर एटली। ये देखते ही मैं तो समझ गया था कि अब कोई रिकॉर्ड नहीं बचने वाले। जहां बड़ी से बड़ी फिल्में आजकल लाइफ टाइम में 40-50 करोड़ भी नहीं कमा पा रही, वहीं srk की jawan ने सिर्फ एडवांस बुकिंग में ही 16 लाख टिकट्स बेच के 40 करोड़ का आंकड़ा पार कर लिया। ये तो होना ही था। 300 करोड़ आज भी कई स्टार्स का सपना है, लेकिन उनका सपना jawan का बजट है। 300 करोड़ की बजट में बनी jawan और ऊपर से बादशाह की बादशाहत। सही मायनों में srk ने प्रूव कर दिया कि किंग वो कल भी थे और आज भी है। srk की बाकी फिल्मों से अगर jawan को कंपेयर किया जाए तो jawan sharukh khan की सबसे महंगी फिल्म साबित हुई है। जितना बड़ा मूवी का बजट उतना ही बड़ा रिस्क। तो अगर jawan को बस हिट भी होना है तो कम से कम 400 करोड़ तो कमाने ही होंगे। अब जानते हैं jawan इंडिया के साथ-साथ बाहर भी कैसी तबाही मचा रही है। बात करें अगर सिर्फ इंडिया में कमाई की तो jawan ने अपने पहले ही दिन में 75 करोड़ की कमाई की है, जिसमें से बस हिंदी में कलेक्शन हुए 65 करोड़ और साउथ से srk की झोली में आए कुछ 10 करोड़। वहीं अगर ग्रॉस कलेक्शन की बात करें तो jawan ने 90 करोड़ की कमाई की है सिर्फ एक दिन में। आपको जान के फिर से थोड़ी सी हैरानी होगी, srk के फिल्म jawan को पूरे वर्ल्ड में 9500 से भी ज्यादा स्क्रीन में रिलीज किया गया है। सच में भाई, sharukh khan ने दिखा दिया कि आखिर उन्हें ग्लोबल स्टार क्यों बोला जाता है। इन स्क्रीन्स में 5000 स्क्रीन्स इंडिया के अंदर मिले तो 4500 इंडिया के बाहर। 40 करोड़ तो बस jawan ने इंडिया के बाहर कमाई की है अपने पहले दिन में। इससे पहले srk की फिल्म pathan ने 36 करोड़ की कमाई की थी।
SRK SRK पे ही भारी पड़ा। जिस तरह की कमाई jawan कर रही है उसे देखकर तो यही लगता है कि वर्ल्ड वाइड कलेक्शन 140 करोड़ तक जानी चाहिए। 140 करोड़ में 3-4 फिल्में तो आराम से बन जाएंगी। अगर बॉलीवुड जंगल है तो srk शेर। शेर बहुत सो चुका, अब टाइम है सबको फिर से अपने कदमों के नीचे लाने की। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई या आप भी मेरी तरह sharukhkhan के डाई हार्ड फैन हो तो हमारे चैनल Filmi Gaddi को सपोर्ट करो और सब्सक्राइब का बटन दबा दो और लाइक भी करते जाओ।